नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मनरेगा में 31 अक्टूबर तक 1100 पदों पर बम्पर बहाली। झारखंड में मनरेगा के रिक्त पदों की बहाली की प्रक्रिया जल्द ही पूरी की जाएगी। बता दें, ग्रामीण विकास विभाग ने 31 अक्टूबर तक मनरेगा के तकरीबन 1100 रिक्त पदों को भरने का लक्ष्य निर्धारित किया है। बहाली की प्रक्रिया इस माह के अंत तक पूरी करने के बाद 15 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के हाथों सांकेतिक रूप से कुछ लोगों को नियुक्ति पत्र का वितरण किया जाएगा। बता दें, लंबे समय से रिक्त इन पदों का असर मनरेगा के कामकाज पर भी पड़ रहा है। हाल के कुछ महीनों में रोजगार के आंकड़े में भी भारी गिरावट दर्ज की गई है। चार हजार कॉलेज शिक्षकों की वैकेंसी। झारखंड के विश्वविद्यालयों व कॉलेजों में सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति अब बदले पैटर्न में होगी। राज्य सरकार ने अब इन पदों पर नियुक्ति यूजीसी द्वारा वर्ष 2018 में जारी रेगुलेशन के आधार पर करने का निर्णय लिया है। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने राज्यपाल की स्वीकृति के बाद इस संबंध में नियमावली लागू कर दी। बता दें, यह झारखंड लोक सेवा आयोग के माध्यम से वर्तमान में चल रही नियुक्ति प्रक्रिया पर लागू नहीं होगी। नए कॉलेजों में सृजन पद तथा पिछले दो वर्ष में रिक्त हुए पदों अर्थात अगले चरण में लगभग चार हजार पदों पर होने वाली नियुक्ति बदले पैटर्न में होगी। सरकारी स्कूलों में प्राइवेट कंपनी का माल बेचने वाले शिक्षा पदाधिकारी सस्पेंड। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने दो जिलों के जिला शिक्षा अधीक्षकों के विरुद्ध कार्रवाई की है। इसके तहत गिरिडीह के जिला शिक्षा अधीक्षक अरविंद कुमार को निलंबित करने का निर्णय लिया गया है। वहीं रांची के जिला शिक्षा अधीक्षक कमला सिंह के वेतन पर रोक लगा दी गई है। बता दें, गिरिडीह के जिला शिक्षा अधीक्षक अरविंद कुमार पर एक मल्टीनेशनल कंपनी का प्रोडक्ट स्कूल में बेचने का आरोप है। बताया जाता है कि निलंबन के प्रस्ताव पर विभागीय मंत्री जगरनाथ महतो ने अपनी स्वीकृति दे दी है। झारखंड में बिजली संकट जारी। देश में कोयले की कमी से विद्युत उत्पादन में आई कमी के कारण झारखंड में शुक्रवार को भी बिजली संकट जारी रहा। बता दें, सूबे के गांव से लेकर शहर तक बिजली की कमी से लोग परेशान हैं। राज्य के शहरी क्षेत्र में 17 से 18 घंटा तक ही बिजली मिल रही है, जबकि ग्रामीण इलाकों में औसतन 14 से 15 घंटा ही आपूर्ति हो पा रही है। बता दें, पिछले हफ्ते राज्य के शहरी क्षेत्रों में 20 से 21 घंटे और ग्रामीण क्षेत्रों में 18 से 19 घंटे बिजली आपूर्ति हो रही थी। त्योहारी सीजन में बिजली संकट से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। सीबीएसई दसवीं बारहवीं सैंपल पेपर से मिलेगी मदद। सीबीएसई पहली बार दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा दो सत्र में आयोजित करने जा रहा है। बता दें, इसके लिए पैटर्न में भी बदलाव किया गया है। बदले पैटर्न और दो बार आयोजित होने वाली परीक्षा को लेकर विद्यार्थियों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में बोर्ड ने विद्यार्थियों को राहत देते हुए टर्म वन की परीक्षा के लिए सैंपल पेपर जारी किया है। इससे उन्हें परीक्षा के पैटर्न को समझने में मदद मिलेगी।
मानकों के अनुसार मिलेगी निजी स्कूलों को मान्यता। निजी विद्यालयों को मान्यता देने के लिए शुक्रवार को जिला प्रारंभिक शिक्षा समिति की बैठक समाहरणालय में हुई। इसमें उपायुक्त छवि रंजन ने समिति के सदस्यों के साथ मान्यता के लिए आए प्रस्ताव पर चर्चा की। बता दें, जिला शिक्षा अधीक्षक से उपायुक्त ने जांच के संबंध में जानकारी ली। उपायुक्त ने कहा कि मानकों के आधार पर ही स्कूलों को मान्यता दी जाएगी। बैठक में समिति के सदस्य मांडर के विधायक बंधु तिर्की, जिला शिक्षा अधीक्षक, विधायक प्रतिनिधि और अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। पारा शिक्षकों ने मृतक साथियों के आश्रितों को दी सहायता राशि। कोरोना काल में मरने वाले दो पारा शिक्षकों के परिजन को शुक्रवार को एकीकृत पारा शिक्षक संघ बुढ़मू इकाई द्वारा आर्थिक सहयोग किया गया। पारा शिक्षक स्वर्गीय मुकेश गांझू और स्वर्गीय जलेश्वर महतो के आश्रितों को पचहत्तर पचहत्तर हजार रुपये का चेक दिया गया। बता दें, मौके पर संघ के सदस्यों ने कहा कि वे अपने मृत सहयोगियों के आश्रितों के हर सुख दुख में हमेशा साथ खड़े रहेंगे। रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा में छिहत्तर टाना भगत शामिल। झारखंड रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय में टाना भगत विद्यार्थियों के लिए संचालित certification course in police science में नामांकन के लिए प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा का प्रथम चरण का आयोजन शुक्रवार को किया गया। इसमें कुल छिहत्तर टाना भगत अभ्यर्थियों ने हिस्सा लिया। इसमें गुमला से दो, लातेहार से छब्बीस, चतरा से सात, पलामू से छः और रांची से दस अभ्यर्थी शामिल हुए। स्थानीय लोगों से मारपीट के बाद झारखंड के डेढ़ सौ मजदूर हिमाचल में फंसे। झारखंड के डेढ़ सौ मजदूर हिमाचल प्रदेश में फंस गए हैं। ये लोग खूंटी, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम जिले के रहने वाले हैं। दरअसल दो अक्टूबर की रात को स्थानीय मजदूरों के साथ इनका विवाद हो गया था, जिसके बाद दोनों ओर से जमकर मारपीट हुई। बता दें, मारपीट के बाद अब इन्हें घर लौटने नहीं दिया जा रहा है। हिमाचल के किन्नरों में सभी मजदूर फंसे हुए हैं। बता दें, इनमें ज़्यादातर खूंटी के मजदूर हैं। जब से इस घटना की सूचना परिजनों को मिली है, उनकी चिंता बढ़ी हुई है। झारखंड में कोरोना के मरीज एक बार फिर से बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में 20 नए केस मिले हैं, जो रांची से छः, पूर्वी सिंहभूम से नौ, धनबाद से चार, रामगढ़ से एक मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या में भी बढ़ोतरी शुरू हो गई है। बता दें, कुल एक्टिव केस की संख्या 112 है। भारत में उन्नीस हज़ार आठ सौ अंठावन नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख तीस हज़ार एक सौ इकतालीस है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा का रिजल्ट जारी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने दसवीं बारहवीं की कंपार्टमेंटल परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया है। बता दें, परीक्षा में उपस्थित होने वाले छात्र जैक की आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर अपने रिजल्ट चेक कर सकते हैं। बता दें, जारी परिणामों के अनुसार साइंस इंटर का पास प्रतिशत बासठ, वहीं आर्ट्स का बावन और कॉमर्स इंटर का पास प्रतिशत तिरपन रहा। बता दें, जैक की आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं।
बाबा मंदिर की तर्ज पर कमेटी गठन। झारखंड High court ने देवघर के बाबा मंदिर की तर्ज पर काली मंदिर पथरौली की समिति बनाने को लेकर दायर याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई की। चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस गौतम कुमार चौधरी की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान प्रार्थी व बोर्ड का पक्ष सुनने के बाद राज्य सरकार को झारखंड राज्य धार्मिक न्याय बोर्ड क्रियाशील बनाकर अदालत को अवगत कराने को कहा है। बता दें, इसके लिए खंडपीठ ने सरकार को चार सप्ताह का समय दिया है। अगली सुनवाई के लिए खंडपीठ ने सत्रह नवंबर की तिथि निर्धारित की है। रांची स्टेशन पर मिलेगी एक्सलेटर व लिफ्ट सुविधाएँ। आधुनिकीकरण योजना के तहत आने वाले दिनों में रांची रेलवे स्टेशन पर यात्री सुविधाएँ बढ़ाई जाएँगी। बता दें, पार्किंग के पास बने नवनिर्मित फुट ओवरब्रिज के दोनों छोर पर एक्सलेटर लगाया जाएगा। बता दें, यह दो माह में तैयार हो जाएगा। इससे बनने से यात्रियों, खासकर बुजुर्ग, बीमार बच्चे और महिलाओं को सुविधा होगी। यात्री पार्किंग से सीधे प्लेटफॉर्म संख्या दो, तीन और चार, पाँच पर आना जाना कर सकेंगे। झारखंड में साइबर अपराधियों पर नकेल कसने की तैयारी। झारखंड में साइबर अपराध के लिए प्रयोग हो रहे मोबाइल नंबर ब्लैक लिस्ट होंगे। बता दें, इसके अलावा ऐसे लोग का किसी बैंक में अकाउंट नहीं खोलने के लिए सीआईडी बैंक अधिकारियों से अनुरोध भी करेगी, ताकि साइबर अपराधी ठगी किए गए रुपए किसी बैंक अकाउंट में ट्रांसफर नहीं कर सके। बता दें, साइबर अपराधियों पर कार्रवाई के लिए यह योजना सीबीआई के एसपी कार्तिक एस ने तैयारी की है। इस दिशा में कार्रवाई के लिए वे रांची, जमशेदपुर व धनबाद के एसपी के अलावा सभी जिलों के एसपी से सहयोग भी ले रहे हैं। पंचमी से देवघर में शुरू होगी तांत्रिक विधि से गौहर पूजा। सोमवार 11 अक्टूबर को पंचमी तिथि से बाबा बैद्यनाथ मंदिर परिसर स्थित महाकाल भैरव मंदिर व मां जगत जननी मंदिर के बरामदे पर तांत्रिक विधि से गौहर पूजा शुरू की जाएगी। बता दें, ये पूजा बाबा मंदिर की ओर से नहीं बल्कि करीब 500 साल से अधिक समय से खैरा स्टेट व गिद्धौर स्टेट्स की ओर से की जाती है। दोनों पूजा वहां के राजा के द्वारा की जाती थी तथा वर्तमान में इस पूजा की परंपरा को बाबा मंदिर की ओर से किया जाता है। पावर कंपनियां कोयले की समस्या से जूझ रही। सर्वाधिक डिमांड के बावजूद कोल इंडिया व उसकी सहायक कंपनियाँ लक्ष्य के मुताबिक कोयला डिस्पैच नहीं कर पा रही है। आलम यह है कि झारखंड सहित पूरे देश की पावर कंपनियाँ कोयला की समस्या से जूझ रही है। अक्टूबर माह में एक से छः तारीख तक कोल इंडिया व अनुषंगी कंपनियों के लिए ग्यारह पॉइंट आठ आठ मिलियन टन कोयला डिस्पैच का लक्ष्य निर्धारित था। इसके मुकाबले दस पॉइंट जीरो चार मिलियन टन कोयला डिस्पैच किया गया। वहीं लक्ष्य का चौरासी पॉइंट पाँच जीरो फीसदी ही कोयला डिस्पैच हुआ है।
पश्चिमी सिंहभूम का स्पेशल कैंप हॉस्पिटल को डीसी ने सुधारने के दिए निर्देश। कुपोषण के लिहाज से पश्चिमी सिंहभूम जिला अति पिछड़ा घोषित है। ऐसे में देखा जाए तो जिले में कुपोषण एक बड़ी समस्या है। दरअसल एनएफएचएस के अनुसार जिले में जीरो से पाँच आयु वर्ग के करीब सैंतीस हजार बच्चे कुपोषित हैं। वहीं तीन हज़ार पंद्रह बच्चे अति गंभीर कुपोषित की श्रेणी में आते हैं। इसकी रोकथाम के लिए विगत 31 मार्च 2021 को जिला मुख्यालय चाईबासा से महज आठ किलोमीटर की दूरी पर बड़ा चीरू स्थित कल्याण विभाग के खाली पड़े मेंसो हॉस्पिटल को 100 बेड का पोषण अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र बनाया गया। इसका मुख्य उद्देश्य जिले के अति गंभीर 3015 कुपोषित बच्चों को ससमय सही उपचार मुहैया कराना था, लेकिन कुपोषण को मात देने वाला जिले का स्पेशल कैंप हॉस्पिटल वर्तमान में खुद ही कुपोषित हो गया है। टीएसपीसी का सक्रिय नक्सली गिरफ्तार। पलामू पुलिस ने नक्सली संगठन टीएसपीसी के सक्रिय उग्रवादी किसलय कुमार सिंह को पकड़ा है। बता दें, उग्रवादियों की मौजूदगी की सूचना पर पुलिस मनातू के केदल जंगल की तरफ जा रही थी। इसी दौरान जमे उग्रवादियों ने पुलिस को देखकर फायरिंग की। पुलिस ने भी जब जवाबी कार्रवाई की तो उग्रवादी खुद को कमजोर पड़ता देख वहां से भाग रहे थे। इसी दौरान किसलय पकड़ा गया है। बैंक त्योहार में लगाएंगे लोन कैंप। झारखंड में हाल के वर्षों में बैंक का रवैया ऋण प्रवाह विशेषकर प्राथमिक क्षेत्र के कर्ज को लेकर सख्त दिखा है। बता दें, बैंकों के क्रेडिट ग्रोथ और सीडी रेशियो के आंकड़े इसकी पुष्टि करते रहे हैं। अब त्योहारी सीजन में बैंकों अपनी इस छवि से उबरने की कोशिश करते नजर आएंगे और जिला स्तर पर बाकायदा कैंप लगाकर लोगों को न्यूनतम ब्याज दर पर कर्ज देते नजर आएंगे। बता दें, यह प्रयास झारखंड राज्य स्तरीय बैंकर समिति का है, लेकिन इसकी मूल वजह भारत सरकार के वित्त मंत्रालय का निर्देश बताया जा रहा है। बता दें, मंत्रालय के निर्देश पर 7 अक्टूबर से एक माह का क्रेडिट आउटरीच अभियान शुरू हुआ है। जेएसएससी में छियासठ पदों पर वैकेंसी रद्द। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग से छियासठ वैज्ञानिक सहायकों की नियुक्ति के लिए निकाला विज्ञापन दो दिनों के भीतर ही रद्द हो गया। बता दें, राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला के लिए इन सभी छियासठ वैज्ञानिक सहायकों की नियुक्ति होनी थी और इसके लिए दो दिन पूर्व बुधवार को ही jssc ने विज्ञापन जारी किया था और योग्य उम्मीदवारों से आवेदन पत्र मांगा था। JPSC PT exam. JPSC PT exam 2021 झारखंड लोक सेवा आयोग ने शुक्रवार को सातवीं संयुक्त सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित मॉडल उत्तर जारी कर दिया है। इसके तहत सामान्य अध्ययन के पहले पत्र में नौ तथा दूसरे पत्र में दो प्रश्नों के उत्तर में संशोधन किया गया है। बता दें, आयोग ने माना है कि पहले पत्र में चार प्रश्नों के चारों विकल्प गलत थे। इन चारों प्रश्नों में सभी अभ्यर्थियों को दो दो अंक दिए जाएंगे।
धनबाद के जज उत्तम आनंद की मौत की जांच कर रही सीबीआई की प्रगति रिपोर्ट पर झारखंड High court ने असंतोष जताते हुए कहा है कि इसमें कुछ भी नया नहीं है। पिछली बार जो बातें कही गई थी उन्हीं बातों को दोहराया गया है। बता दें, चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस गौतम कुमार चौधरी की अदालत ने सीबीआई को 21 अक्टूबर को प्रगति रिपोर्ट पेश करते हुए विस्तृत जानकारी देने का निर्देश दिया। इस मामले में राज्य सरकार की ओर से गठित एसआईटी को भी अदालत ने रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। धन्यवाद।